Welcome है आप सभी का स्टैटिक जीके में। CHSL 2020 और 19 में जो भी क्वेश्चन पूछे गए हैं आज इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे। 200 प्लस क्वेश्चन को आज इस वीडियो में जीके और जीएस के क्वेश्चन को कवर करेंगे। आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, super TET, TET, SSC, railways, हर एग्जाम के लिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, पूरा वीडियो देखिएगा बहुत ही ध्यान से। वन लाइनर क्वेश्चन इसमें इंक्लूड किए गए हैं। ठीक है, स्टार्ट करते हैं कि क्वेश्चन को लेकर के। सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए है कि कामाख्या देवी मंदिर किस राज्य में है, तो ध्यान रखना है असम में है। क्वेश्चन नंबर 2 है, अनुच्छेद 243(1) किससे संबंधित है, तो ये ग्राम सभा से संबंधित है। आर्टिकल 243 में पंचायती राज की परिभाषा डेफिनेशन दे रखी है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 3 हमारा कि 64वें फिल्म फेयर अवार्ड 2019 का बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड किसे मिला था, उस टाइम पे आलिया भट्ट को मिला था राजी मूवी के लिए। कुछ और डिटेल जान लेते हैं। देखिए, बेस्ट फिल्म मिला था उस टाइम पे राजी मूवी को, और बेस्ट एक्टर मिला था रणबीर कपूर को संजू मूवी के लिए, और बेस्ट डायरेक्टर मिला था मेघना गुलजार को, वो भी राजी मूवी के लिए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 4 पे। विद्युत प्रतिरोध की एसआई इकाई क्या है, यानी कि पूछ रहा है रेजिस्टेंस की एसआई यूनिट क्या है, तो ये आपकी होती है ओम, इसको हम ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 5 कि सुपर कंप्यूटर के जनक कौन माने जाते हैं, तो ये हैं सीमोर क्रे। ऐसा पूछा जाए कि सुपर कंप्यूटर के जनक कौन है तो आप बताओगे सीमोर क्रे, लेकिन अगर पूछा जाए भारतीय सुपर कंप्यूटर के जनक कौन है तो आप बताओगे विजय पांडुरंग भटनागर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 6 पे। जल्दी जल्दी चल रहा हूँ क्योंकि क्वेश्चन बहुत ज़्यादा है। अंडर 19 क्रिकेट वर्ल्ड कप 2018 में भारत के कोच कौन थे, ध्यान रखना है राहुल द्रविड़ साहब थे वर्ल्ड कप 2018 अंडर 19 क्रिकेट के कोच। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि विश्व थायराइड दिवस कब मनाया जाता है, तो 25 मई को हर साल विश्व थायराइड दिवस मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 8 है, PDF का फुल फॉर्म क्या है, तो पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट इसका फुल फॉर्म होता है। क्वेश्चन नंबर 9 है, असहयोग आंदोलन कब हुआ था, तो 1920 में मनाया गया था। असहयोग आंदोलन को स्टार्ट किया था महात्मा गांधी जी ने। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 10 कि नगर पालिका का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम उम्र कितनी होनी चाहिए, तो नगर पालिका के लिए 21 साल होनी चाहिए, प्रधानमंत्री बनने के लिए 25 साल होनी चाहिए, और राष्ट्रपति बनने के लिए आपकी कम से कम उम्र 35 साल होनी चाहिए। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 11 हमारा, किस एयरपोर्ट को वर्ल्ड बेस्ट एयरपोर्ट 2019 दिया गया था, तो ये चांगी सिंगापुर को वर्ल्ड बेस्ट एयरपोर्ट दिया गया था 2019 में, और ये लगातार 7वीं बार यह अवार्ड उसको मिला है। क्वेश्चन नंबर 12 है कि जादूगोड़ा माइंस किसके लिए प्रसिद्ध है, तो ये यूरेनियम के लिए प्रसिद्ध है जादूगोड़ा माइंस। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 13 कि आईसीसी की पहली स्वतंत्र महिला निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है, तो इंदिरा नूई को नियुक्त किया गया था 2019 में। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 14 की ऑस्ट्रेलियन बॉल छेड़छाड़ के केस में कौन से खिलाड़ी नहीं थे, तो ये थे आपके मैक्सवेल नहीं थे, और कौन कौन उसमें शामिल थे, तो ये थे आपके स्टीव स्मिथ, डेविड वार्नर और कैमरॉन बैनक्रॉफ्ट। ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 15 पे कि बीसीजी का टीका किस रोग से बचने के लिए दिया जाता है, तो टीबी जो होता है यानी कि क्षय रोग से बचने के लिए बीसीजी का टीका दिया जाता है।
BCG का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है बैसिलस कैलमेट केरियन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 16 की 42वें संविधान संशोधन में कौन सा शब्द जोड़ा गया था? तो ये जोड़ा गया था सेकुलर यानी कि धर्म निरपेक्षता, सोशलिस्ट यानी कि समाजवाद और इंटीग्रिटी यानी कि अखंडता, ये सारे शब्द जोड़े गए थे 42वें संविधान संशोधन के अंतर्गत, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और एक और पॉइंट आपको ध्यान रखना है, एग्जाम में आपके क्वेश्चन बनता है कि मिनी कॉन्स्टिट्यूशन किसे कहते हैं, तो जो 42 अमेंडमेंट एक्ट हुआ था हमारे संविधान में उसी को हम कहते हैं मिनी कॉन्स्टिट्यूशन। क्वेश्चन नंबर 17 हमारा है, भारत का जो वयोयुद्ध पुरुष यानी कि grand old man of India किसे कहा जाता है? तो दादा भाई नेहरू जी को कहा जाता है grand old man of India. Question number 18 है कि तरणेतर मेला किस राज्य में लगता है? तो ये आपका गुजरात में लगता है, सुंदरनगर जिले में लगता है तरणेतर मेला। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19 की कौन सा राज्य सर्वाधिक जूट उत्पादन करता है? ये हमारा पश्चिम बंगाल। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 20, ICMR यानी कि प्रमुख बलराम भार्गव को हाल ही में कौन सा पुरस्कार मिला है? तो ये इनको मिला है ली जोंग वुक पुरस्कार मिला है ICMR के प्रमुख बलराम भार्गव साहब को, ठीक है। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 21 पे कि भार एवं मापों पर अंतर्राष्ट्रीय ब्यूरो यानी कि international bureau of weight and measure का मुख्यालय कहां पर है? तो ये आपका है फ्रांस में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 22 पे। काफी लोग यहां पर कमेंट कर रहे हैं कि सर इसकी PDF, देखिए एक लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन हिंदी में लिखा हुआ है, इस वीडियो की नोट्स यहां से पढ़ें, उस लिंक पर आप क्लिक करेंगे पूरी नोट्स वहां पर आपको पढ़ने को मिल जाएगी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 22 पे कि ऑस्टियोपोरोसिस बीमारी किस अंग से संबंधित है? ये आपकी हड्डी से है। क्वेश्चन नंबर 23 है, युद्ध या बाह्य आक्रमण के कारण लगने वाला आपातकाल किस युद्ध में होता है, किस अनुच्छेद में है, सॉरी, तो ये आपका है अनुच्छेद 352 के अंतर्गत आता है। क्वेश्चन नंबर 24 है, लोकसभा के 15वें अध्यक्ष कौन थे? तो ये थी आपकी मीरा कुमार। और थोड़ा सा पॉइंट और जान लेते हैं, 16वें कौन थे? ये थी सुमित्रा महाजन। और 17वें एट प्रेजेंट टाइम में कौन है? ओम बिरला साहब, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 25 है, अफ्रीका और एशिया को कौन सा सागर अलग करता है? तो लाल सागर अलग करता है अफ्रीका और एशिया को। क्वेश्चन नंबर 26 है कि मेंस्ट्रुअल हाइजीन डे यानी कि MHD ये डे कब मनाया जाता है, यानी कि मासिक धर्म स्वच्छता दिवस कब मनाया जाता है? ये 28 मई को मनाया जाता है। और इसकी 2019 में क्या थीम थी? It's time for action, इस चीज को भी ध्यान रखना है। क्वेश्चन नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 27 कि दक्षिण अफ्रीका में ब्रिटिश ने केसरे हिंद की उपाधि किसे दी थी? तो ये महात्मा गांधी जी को दिया गया था। हर्षवर्धन को किसने हराया था? तो पुलकेशिन द्वितीय ने हराया था। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 29 है, इनमें से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? ध्यान रखना है, जो इंटेल था ऑप्शन में वो आपका ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं, इंटेल एक्चुअली में एक प्रोसेसर होता है जो कंप्यूटर को चलाने में मदद करता है। बाकी जो डॉस है, यूनिक्स है, विंडोज है, लाइनक्स, ये सभी क्या हैं, ये ऑपरेटिंग सिस्टम माने जाते हैं। नंबर 30 की पुलित्जर पुरस्कार 2019 में किसे मिला था? तो ये मिला था आपका फॉरेस्ट गैंडर को, और उनकी कविता के लिए मिला था बी विथ, ठीक है, ध्यान रखना है, बी विथ मिला था उनकी कविता के लिए, और ये कविता जो जिन्होंने लिखा है पोएट हैं फॉरेस्ट गैर्डनर। क्वेश्चन नंबर 31 है, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? तो 28 फरवरी को मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 32 है, मेघदूत पुस्तक किसने लिखी थी? तो ये कालिदास साहब ने लिखी थी। क्वेश्चन नंबर 33 33 है, ऑस्ट्रेलियाई ओपन 2019 महिला विजेता कौन थी? तो ये थी आपकी नाओमी ओसाका। और अगर पुरुष की बात करते हैं तो नोवाक जोकोविच, जो कि ये सर्बिया के रहने वाले हैं। क्वेश्चन नंबर 34 है कि सबसे ज़्यादा ग्रैंड स्लैम विजेता कौन है? तो ये मार्गरेट हैं, जो मार्गरेट कोर्ट हैं, जो कि कहाँ के हैं? ऑस्ट्रेलिया के रहने वाले हैं और कुल मिलाकर के 24 बार अब तक ग्रैंड स्लैम जीत चुके हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 35 पे कि भारत का सबसे बड़ा नदी द्वीप समूह कौन सा है? तो माजुली है, जो कि आपका असम पे है और ये ब्रह्मपुत्र नदी पर पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 36 है, भारत में सबसे बड़ी कोयले की खान कौन सी है? तो ये झारिया है, जो कि झारखंड में है। क्वेश्चन नंबर 37 है, किस देश की जनसंख्या सबसे कम है? यहाँ पर ऑप्शन था आपके, वो था आपका पाकिस्तान, नेपाल, मालदीव और बांग्लादेश। इसमें जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो हो जाएगा मालदीव। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर 38 है, भारत की पहली बोलती फिल्म कौन है? तो ये आपकी आलम आरा है, जो कि 1931 में बनाई गई थी। एक और क्वेश्चन है यहाँ पर कि भारत की सबसे पहली फिल्म कौन है? ये राजा हरिश्चंद्र थी, जो कि आप कह सकते हो कि मूक फिल्म थी ये, इसमें आवाज़ नहीं था, सिर्फ फोटोज वगैरह थी, सिर्फ चित्र थे, ठीक है। लेकिन जो बोलती फिल्म थी वो थी आपकी आलम आरा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 39 पे कि भारत के साथ सबसे कम सीमा साझा करने वाला देश कौन सा है? ये आपका अफगानिस्तान है। क्वेश्चन नंबर 40 है, global Asian of the award 2018-19 किस डॉक्टर को दिया गया था? तो ये हेमा दिवाकर को दिया गया था, जो कि बैंगलोर के रहने वाले हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 41, चेंजिंग इंडिया के लेखक का नाम क्या है? तो ये हैं आपके जो पहले मुख्य प्रधानमंत्री हुआ करते थे डॉक्टर मनमोहन सिंह, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 42 है, अलेक्जेंडर यानी कि जिसको सिकंदर कह सकते हैं, भारत पर आक्रमण कब किया था? तो 326 ईसा पूर्व में किया था। क्वेश्चन नंबर 43 है, एलोरा की गुफाएं कहां पर हैं? तो ये आपकी महाराष्ट्र में पाई जाती हैं एलोरा की गुफाएं। क्वेश्चन नंबर 44 है, नीरज चोपड़ा किस खेल से संबंधित है? भाला फेंक में। बहुत बार ये क्वेश्चन आपका सीजीएल में या फिर CHSL में पूछा गया है नीरज चोपड़ा के बारे में, तो इनके बारे में डिटेल में पढ़ लीजिएगा, ये एक भाला फेंक है, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 45 की कोणार्क का सूर्य मंदिर कहाँ पर है? आपका ओडिशा में है, जिसको बनवाया था नरसिंह देव प्रथम ने, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 46 है, गोल्डन टेम्पल किस सिख गुरु द्वारा बनवाया गया था? तो गुरु रामदास ने बनाया था गोल्डन टेम्पल, ठीक है। और थोड़ी सी और पॉइंट यहाँ पर जान लेते हैं, नींव किसने रखी थी? तो सूफी संत मियां मीर ने गोल्डन टेम्पल की नींव रखी थी और जो गुरु अर्जन देव थे इन्होंने डिजाइन इसका तैयार किया था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 47 पे, अनुच्छेद 103 के अनुसार सदनों में कार्रवाई शुरू करने के लिए कोरम या गणपूर्व कुल सदस्यों की संख्या कितनी होनी चाहिए? तो 1/10 होनी चाहिए। जैसे कि मान लो कि टोटल कितने सदस्य हैं, 545 सदस्य हैं, 1/10 करेंगे तो कितना आएगा, 54.5, यानी कि अगर 55 मेंबर होंगे आपके सदन में बैठे होंगे तभी कार्रवाई शुरू होगी, अदरवाइज कार्रवाई स्थगित कर दी जाएगी, ठीक है। इस चीज़ को ध्यान रखना है, कोरम वही होता है। क्वेश्चन नंबर 48 है, भारत का सबसे ऊंचा झरना कौन सा है? तो कुचिकल झरना है, जो कि कर्नाटक में है, 1493 फीट है, या फिर आप इसको मीटर में कहो तो 455 मीटर का ऊंचा झरना है। क्वेश्चन नंबर 49 है, भारत की सबसे बड़ी मानव निर्मित झील कौन सी है? तो गोविंद सागर झील है, जो कि हिमाचल प्रदेश में है और यह सतलज नदी पर स्थित है। क्वेश्चन नंबर 50 है हमारा, थोड़ा सा और पॉइंट जान लेते हैं उसके बारे में। इसका नाम जो है सिखों के 10वें गुरु गुरु गोविंद सिंह के नाम पर रखा गया है, इस बात को भी ध्यान रखना है। क्वेश्चन नंबर 50, शरावती नदी पर कौन सा झरना है? तो जोग जलप्रपात कहाँ पर है? ये शरावती नदी पर है और ये कहाँ पर है? कर्नाटक में है और इसको हम गरसोप्पा जलप्रपात भी कहते हैं। तो देखते देखते हमने 50 क्वेश्चन कवर कर लिए। I hope कि आपको पसंद जरूर आ रहा होगा वीडियो, तो एक बार लाइक जरूर करिएगा। मेरी आवाज़ आप पहली बार सुन रहे हैं, वीडियो को पहली बार आपने क्लिक किया है तो सब्सक्राइब बटन प्रेस करके बेल आइकन ऑन करिएगा। ऐसे ही सारी वीडियोज़ आपको मिलती रहेंगी धीरे धीरे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 51 पे कि संसद की संयुक्त बैठक को कौन संबोधित करता है? तो स्पीकर होता है। किडनी स्टोन कैसे बनता है? तो यूरिक एसिड की वजह से जो है आपका किडनी स्टोन बनता है, जिसमें आपका कैल्शियम ऑक्सलेट की मात्रा जो है बढ़ जाती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 53 है कि प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन पेंशन योजना के अंतर्गत न्यूनतम कितनी राशि दी जाएगी? तो 3000 रुपये प्रतिमाह दी जाती है और इस योजना की शुरुआत नरेंद्र मोदी जी ने अहमदाबाद में किया था। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 54 कि पके हुए केले में कौन सा एसिड यानी कि कह सकते हो अम्ल पाया जाता है? तो आपका मैलिक एसिड पाया जाता है पके हुए केले में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 55 है, पहले भारतीय का नाम क्या है जिसने जापान में चुनाव जीता था? वो थे आपके पुराणिक योगेंद्र और इनका निक नेम क्या है? योगी। क्वेश्चन नंबर 56 है, जिकिर लोक संगीत किस राज्य में है? ये आपका असम में है। उमागला यानी कि रीड डांस कहाँ पर मनाया जाता है? आपका स्विट्जरलैंड में मनाया जाता है, साउथ अफ्रीका के एक छोटा सा ये देश है इस्वातिनी में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 58 है कि मई 2019 में कौन सा तूफान आया था? तो ये आपका फानी आया था। क्वेश्चन नंबर 59 है कि भारत का पहला सुपर कंप्यूटर कौन है? तो ये परम माना जाता है, जो कि आपका 1 जुलाई 1991 में स्टार्ट हुआ था, परम 8000, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा और पॉइंट जानते हैं कि भारत का सबसे पहला सबसे तेज चलने वाला कंप्यूटर कौन है? इसका नाम है प्रत्युष। ये पूछा जाए सबसे तेज चलने वाला कौन है तो आप बताओगे प्रत्युष, लेकिन पूछा जाए पहला कंप्यूटर कौन है तो आप बताओगे परम 8000, ठीक है। दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है। क्वेश्चन नंबर 60 है कि फ्लोटिंग नेशनल पार्क कहां पर है? ये मणिपुर में है, जो कि इसका नाम है कीबुल लामजाओ नेशनल पार्क में स्थित है। क्वेश्चन नंबर 61 है, यूक्रेन के छठवें राष्ट्रपति कौन चुने गए हैं? तो ये आपके वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की चुने गए हैं आपके यूक्रेन के छठवें राष्ट्रपति, ठीक है। नाम थोड़ा सा प्रोनाउंस नहीं कर पा रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर 62 है, राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसे सौंपते हैं? तो ये आपके उपराष्ट्रपति को सौंपते हैं। क्वेश्चन नंबर 63 है, 2018 में टेस्ट क्रिकेट के पहले सेशन में शतक लगाने वाले खिलाड़ी कौन थे? तो ये आपके पृथ्वी शाह थे, जिन्होंने 2018 में टेस्ट क्रिकेट में पहले ही सेशन में शतक लगाया था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 64 है कि प्लेइंग it my वे, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन और मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है ये। प्लेइंग it my वे किसकी बायोग्राफी है? ये सचिन तेंदुलकर की बायोग्राफी है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 65 पे, केरल की साउथ मोस्ट नदी कौन सी है? आपकी नेवर रिवर है, आपकी केरल की जो साउथ मोस्ट रिवर मानी जाती है। क्वेश्चन नंबर 66 है, सबसे ज़्यादा माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाले कौन थे? तो ये हैं आपकी कामी रीपा सेरता, जो कि नेपाल की रहने वाली हैं और टोटल 23 बार ये माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई कर चुके हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 67 है, कालिदास ने कौन सी पुस्तक नहीं लिखी है? तो उस टाइम पे ऑप्शन अवेलेबल नहीं था, बहुत सारे हैं किताबें उन्होंने लिखी हैं। क्वेश्चन नंबर 68 है, मई 2019 में संघाई के मीडिया समिट यानी कि SCO, जिसको आप कह सकते हो संघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन, कहां पर हुआ था? यह आपका बिश्केक में हुआ था, जो कि आपका किर्गिस्तान में है। और अगर हम बात करें कि SCO यानी कि संघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन का जो हेडक्वार्टर है वो आपका बीजिंग चीन में है, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर 69 है, शिवाजी महाराज ने प्रतापगढ़ के युद्ध में किसे मारा था? तो ये अफजल खान को मारा था 1659 में। क्वेश्चन नंबर 70 है, भारत के पहले स्वास्थ्य मंत्री कौन थे? तो राजकुमारी अमृत कौर थी, ये आपकी पहले स्वास्थ्य मंत्री थी भारत की। बहुत बार ये भी क्वेश्चन पूछा चुका है एसएससी में। क्वेश्चन नंबर 71 है कि मई 2019 में किस आतंकवादी संगठन को भारत ने बैन कर दिया? तो ये थे जामातुल मुजाहिदीन बांग्लादेश, यानी कि जिसको हम JMB भी कहते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 72 है कि 15वें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? ये NK Singh है। इस बार जितने भी पेपर होंगे क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा, ठीक है। 15वें वित्त आयोग के अध्यक्ष, क्योंकि अभी NTPC के जितने भी एग्जाम हुए हैं लगभग लगभग ये क्वेश्चन हर सेशन में पूछा गया, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 73 है कि दाब का SI unit क्या है? तो आपका पास्कल या फिर इसको न्यूटन मीटर स्क्वायर भी कह सकते हो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 74 है कि लैपटॉप या फिर आईपैड स्मार्टफोन किस कैटेगरी में आते हैं? तो ये माइक्रो कंप्यूटर में आते हैं। नक्काशी कला पर आधारित चेरियल पेंटिंग यानी कि GI tag 2007 में किस राज्य से संबंधित है? चेरियल पेंटिंग तो ये आपका तेलंगाना राज्य से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर 76 आपका है कि कौन सा रोग जल जनित रोग नहीं है, यानी कि जल से होने वाला रोग नहीं है? तो ये आपका थायराइड जो होता है वो जल जनित रोग नहीं है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 76 पे कि कौन सा रोग जल जनित रोग नहीं है? तो सर रिपीट हो गया क्वेश्चन। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 77 पे कि इंडिया पब्लिक सर्विस ब्रॉडकास्ट के चेयरमैन कौन है? तो ये ए सूर्य प्रकाश साहब हैं, ठीक है। न्यू ब्रॉडकास्टिंग स्टैंडर्ड अथॉरिटी के अध्यक्ष कौन है? तो ये हैं जस्टिस AK Sikri. एक बार इस क्वेश्चन को आप लोग क्रॉस चेक कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 78 है कि बाइनरी पद्धति की खोज किसने की थी? तो ये थी गॉटफ्रीड लाइबनिज ने, ठीक है। देखिए जितने भी क्वेश्चन कराए जा रहे हैं 2019 और 20 से कराए जा रहे हैं, अभी कोई भी अपडेट हुई होगी तो इसमें वो अपडेटेड नहीं है। एक बार अगर कोई करंट का क्वेश्चन होगा तो उसको आप लोग क्रॉस चेक कर लेना, ठीक है, या फिर आप कमेंट में बता देना, मैं उसको बाद में सही कर दूंगा। क्वेश्चन नंबर 79 है कि कर्नाटक के किस सूफी संत का हाल ही में निधन हो गया? तो वो है आपके शिव कुमार स्वामी। क्वेश्चन नंबर 80 है, विधानसभा सदस्य होने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? 25 साल। मानव शरीर की सबसे लंबी हड्डी कौन है? आपकी फीमर है, जो कि जांघ में पाई जाती है। अस्पताल में हार्ट बीट चेक करने के लिए किस तरह के कंप्यूटर का इस्तेमाल किया जाता है? तो आपका हाइब्रिड कंप्यूटर का इस्तेमाल किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 83 है, आइंस्टीन को नोबेल पुरस्कार कब मिला था? तो 1921 में भौतिकी के क्षेत्र में यानी कि फिजिक्स के क्षेत्र में इनको मिला था 1921 में नोबेल अवार्ड। क्वेश्चन नंबर 84 है, WHO ने किसे मलेरिया फ्री यानी कि मलेरिया मुक्त देश घोषित किया? तो अर्जेंटीना और अल्जीरिया को WHO ने मलेरिया मुक्त घोषित कर दिया है। विश्व मलेरिया दिवस कब मनाया जाता है? आपका 25 अप्रैल को मनाया जाता है। और 2019 में जो विश्व मलेरिया दिवस की थीम थी वो थी zero malaria starts with me, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 85 है, विवेकानंद एयरपोर्ट कहां पर है? तो ये आपका रायपुर में है विवेकानंद एयरपोर्ट। क्वेश्चन नंबर 86 है, यूएन महासचिव ने दक्षिण सूडान में किस भारतीय लेफ्टिनेंट को संयुक्त राष्ट्र मिशन का कमांडर नियुक्त किया? तो ये किया शैलेश तिनिकर को। क्वेश्चन नंबर 86 है, अनुच्छेद 123 के अध्यादेश कौन जारी करता है? तो राष्ट्रपति जारी करता है। क्वेश्चन नंबर 88 है, 2019 खेलो इंडिया यूथ गेम कहां पर हुआ था? तो ये आपका पुणे यानी कि महाराष्ट्र में हुआ था।
क्वेश्चन नंबर 89 है कि बराबर गुफाएं किस काल से संबंधित रखती हैं? तो ये मौर्य काल से संबंधित है, जो कि बिहार के जहानाबाद में स्थित है। क्वेश्चन नंबर 91 हमारा कि Union of European Football Association यानी कि UEFA champions league किसने जीता था? तो ये लिवरपूल ने जीता। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि कलाश्रम यानी कि कथक के प्रदर्शन की स्थापना किसने की थी? तो ये की थी बिरजू महाराज ने, जो कि दिल्ली में स्थित है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है EDVAC की कंप्यूटर का निर्माण किसने किया था? तो दो लोगों ने किया था, एक का नाम है जॉन प्रेस्पर एस्कर्ट और एक का नाम है जॉन विलियम मॉचली। ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 94 पे कि उत्तर प्रदेश की सीमा कितने राज्य या केंद्र शासित प्रदेश से सटी हुई है? तो पहले 8 थे, अब एक और जुड़ गया है, तो टोटल 9 हो गए हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 95 की सांझी कला किस राज्य से संबंधित है? आपका उत्तर प्रदेश से संबंधित है। 96 आया कि अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस कब मनाया जाता है, यानी कि डांस डे कब मनाया जाता है इंटरनेशनल? तो 29 अप्रैल को इंटरनेशनल डांस डे मनाया जाता है। और एक बार और थोड़ा सा पॉइंट जान लेते हैं कि जीन जॉर्ज नॉर्वे के जन्म की स्मृति में मनाया जाता है ये इंटरनेशनल डांस डे। और 2019 की इसकी थीम क्या थी? डांस और स्पिरिचुअलिटी, यानी कि नृत्य और आध्यात्म इसकी थीम हुआ करती थी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 97 की हेउन सांग किसके शासनकाल में आया था? तो हर्षवर्धन में आया था। कोलेरू झील किस राज्य में स्थित है? तो ये आपका आंध्र प्रदेश में स्थित है। किस बुक के लिए मैन बुकर प्राइज 2019 दिया गया? तो ये दिया गया था आपका सेलेस्टियल बॉडीज के नाम से। और ओमान की लेखिका की कौन थी? जोखा अल हार्थी को। ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 100 को। 100 की ग्लोबल पीस इंडेक्स के अनुसार सबसे पीसफुल कंट्री कौन सी है? तो आपकी आइसलैंड है, जहां पर बहुत शांति है। सबसे शांतिपूर्ण देश कौन सा है? आइसलैंड माना गया है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 101, 100 क्वेश्चन हमने कवर कर लिया। अगर वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो एक बार लाइक बटन पर प्रेस सभी लोग जरूर करिएगा। मेरी आवाज़ आप पहली बार सुन रहे हैं तो सब्सक्राइब बटन पर प्रेस करके बेल आइकन जरूर ऑन करिएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 101 है कि बुग्याल घास क्षेत्र भारत के किस राज्य से संबंधित है? ये आपका उत्तराखंड से है। राफेल नडाल किस देश से संबंधित रखते हैं? तो ये स्पेन से हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि K2 यानी कि गाडविन ऑस्टिन किस पर्वत श्रृंखला का भाग है? तो ये काराकोरम पर्वत श्रृंखला का भाग है। ठीक है, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 104 कि भारत में 29 राज्य और कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं? तो ये 7, इस समय पे पुराना क्वेश्चन था 2019 का, तो इस टाइम पे कितने हो गए हैं? 28 जो आपके स्टेट्स हैं हो गए हैं और आपके 8 कौन हो गए हैं? यूनियन टेरिटरी यानी कि केंद्र शासित प्रदेश। इस चीज़ को ध्यान रखना है। ठीक है, क्वेश्चन 105 है कि फिजी सुप्रीम कोर्ट ने किस भारतीय को जज नियुक्त किया है? तो मदन भीमराव लोकुर को नियुक्त किया है फिजी सुप्रीम कोर्ट ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वो 106 सिम्बेक्स युद्ध अभ्यास किसके बीच में हुआ है? तो भारत और सिंगापुर के बीच में होता है सिम्बेक्स युद्ध अभ्यास। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 107 की मरबगांव बंदरगाह कहाँ पर है? तो आपका गोवा में। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 108 की पहला खेलो इंडिया स्कूल गेम कहाँ पर हुआ था? तो ये हुआ था नई दिल्ली में 31 जनवरी से लेकर के 8 फरवरी 2018 के बीच में हुआ था। क्वेश्चन नंबर 109 है लोकसभा में राष्ट्रपति कितने सदस्यों को मनोनीत करते हैं? तो ये करते हैं 2 और राज्यसभा से करते हैं 12, यानी कि टोटल वो 14 कर सकते हैं, 2 लोकसभा से और 12 राज्यसभा से। नेक्स्ट है 110 की poverty and un British rule in India पुस्तक के लेखक कौन है? तो दादा भाई नौरोजी साहब हैं। कामायनी के लेखक कौन है? तो बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, जयशंकर प्रसाद साहब हैं कामायनी के लेखक। ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 112 पे कि दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति कौन है? तो सिरिल रामाफोसा हैं।
नेक्स्ट है कि विदर्भ मई 2019 तक रणजी ट्रॉफी कितनी बार जीत चुका है? तो ये विदर्भ जो है वो मई 2019 तक रणजी ट्रॉफी कितनी बार जीत चुका है? तो 2 बार जीत चुका है और मुंबई जो है 41 बार जीता है, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 114 की कौन सी रेखा भारत को दो बराबर भागों में विभाजित करती है? तो यह है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, यानी कि 23 डिग्री और 30 मिनट नॉर्थ पे क्या है ये बराबर भागों में विभाजित करती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं 115 पे कि दिलवाड़ा का जैन मंदिर कहाँ पर है? राजस्थान में है। अधिकतम अभ्रक उत्पादक राज्य कौन सा है? ये आपका आंध्र प्रदेश है। खेलो इंडिया यूथ गेम 2019 में सबसे ज़्यादा पदक किसने जीता? ये महाराष्ट्र ने जीता था, कितना? 228 जीता। उसके बाद हरियाणा 178 जीता और पदक तालिका में दिल्ली ने कितना जीता? 138 पदक जीते थे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 118 है कि बांग्लादेश की पद्मा नदी किस नदी को कहते हैं? तो गंगा, भारत में इसी नदी को गंगा कहते हैं और बांग्लादेश में गंगा नदी को क्या कहते हैं? पद्मा नदी के नाम से जाना जाता है। चीन में ब्रह्मपुत्र नदी को सांगपो नदी भी कहते हैं। एक यहाँ पर फैक्ट आपको जानने की जरूरत है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 119 है कि स्मृति ईरानी किस मंत्रालय से संबंधित रखती हैं? तो महिला और बाल विकास से संबंधित है और अब ये टेक्सटाइल नहीं देखती हैं, ठीक है, ये पुराना क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 11120 है, यानी कि क्वेश्चन नंबर 120 है कि फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? चमोली, जो कि उत्तराखंड में है। इसकी स्थापना 1982 में की गई थी, ठीक है। 121 हमारा क्वेश्चन है कि डोलोमाइट किसका अयस्क है? ध्यान रखना है आपको, मैग्नीशियम का अयस्क होता है डोलोमाइट। इंदिरा सागर डैम किस राज्य में है? आपका मध्य प्रदेश में है और नर्मदा नदी पर है। 3 जून को कौन सा दिवस मनाया जाता है? ध्यान रखना है, वर्ल्ड बाइसाइकिल डे मनाया जाता है 3 जून को, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 124 कि भारत ने दूसरी बार वर्ल्ड कप कब जीता था? ध्यान रखना है आपको, भारत ने दूसरी बार वर्ल्ड कप जीता था 2011 में। उस टाइम पे MS Dhoni हुआ करते थे, क्या कैप्टन हुआ करते थे। और ये वाला जो आप कह सकते हो कि मोमेंट किसको किसको याद है, कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि लास्ट बॉल पे 6 मारा था और 6 से हमने वर्ल्ड कप जीता था दूसरी बार, ठीक है। और पहला कप जीता था 1983 में, जो कि कपिल देव के टाइम पर हमने जीता था। और 1983 में लॉर्ड्स में हुआ था, जो कि लंदन में है। और 2011 वाला हुआ था वानखेड़े स्टेडियम, जो कि मुंबई में है, ठीक है। तो कुछ सारे फैक्ट आपको जानने की जरूरत होती है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 125 की मैरब्लोन क्रिकेट क्लब यानी कि MCC के पहले गैर ब्रिटिश प्रेसिडेंट किसे बनाया गया है? तो कुमार संगाकारा को बनाया गया है, जो कि पूर्व श्रीलंकाई कैप्टन है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 127 है DBMS का फुल फॉर्म क्या है? ध्यान रखना है, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम होता है DBMS का फुल फॉर्म। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है RDBMS का फुल फॉर्म क्या होता है? तो रैशनल डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम होता है RDBMS का फुल फॉर्म। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है 128 के डिजिटल पेमेंट को बढ़ावा देने के लिए कौन सी समिति बनाई गई है? तो नंदन नीलेकणी समिति बनाई गई है डिजिटल पेमेंट को बढ़ावा देने के लिए, और इसकी जो गठन हुआ था वो जनवरी 2019 में हुआ था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 129 पे कि BCCI cricket ethics officer किसे अपॉइंट किया गया है? तो DK Jain को किया गया है, ठीक है। यानी कि कह सकते हो BCCI के लोकपाल कौन है? ये हैं आपके DK Jain. Next है 133 क्वेश्चन की रेवेन्यू एक्ट कब पास किया गया? तो 1862 में पास किया गया रेवेन्यू एक्ट।
गुजरात के किस शहर को नया एयरपोर्ट मिलेगा? तो धोलेरा जो शहर है वहाँ का, गुजरात का, उसको नया एक एयरपोर्ट मिलने वाला है। सिस्टोलिक और डायस्टोलिक किससे संबंधित है? आपका रक्तचाप यानी ब्लड प्रेशर से संबंधित है। ध्यान रखना है जो सामान्य रक्तचाप होती है 120 और 80 होती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, पंडित शिव शंकर शर्मा किस वाद्य यंत्र से संबंधित है? ये आपके संतूर वादक हैं। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 134 पे कि बम और पिस्तौल क्रांति नहीं लाते, क्रांति की तलवार विचारों की धर बढ़ने वाले पत्थर पर रगड़ी जाती है, यह कथन किसका है? तो ये आपके महान हमारे शहीद भगत सिंह का ये कथन है। नेक्स्ट है कि ट्रिपलेस किस खेल से संबंधित है? आपका बैडमिंटन से है, ध्यान रखना है इस चीज़ को। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 136 पे कि पिंगली वेंकैया किससे संबंधित है? एक फ्रीडम फाइटर थे जिन्होंने तिरंगे का डिज़ाइन तैयार किया था, पिंगली वेंकैया, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि संस्थम कोट्टा झील कहाँ पर है? यह आपका केरल में है, जो कि कोल्लम शहर में पाया जाता है। यह केरल में मीठे पानी की सबसे बड़ी झील भी मानी जाती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 138 है कि वेलोड्रोम किस खेल से संबंधित है? आपका साइकिलिंग से है। 139 है इंडियन स्ट्रगल बुक किसने लिखी थी? तो सुभाष चंद्र बोस साहब ने लिखी थी इंडियन स्ट्रगल किताब। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 140, गुप्त काल में सोने के सिक्के को क्या कहा जाता था? तो दिनार कहा जाता था, ठीक है। कुछ और पॉइंट जान लेते हैं गुप्त काल पे। गुप्त काल के सर्वाधिक सिक्के सोने के बनाए जाते थे और गुप्त काल में जो चंद्रगुप्त प्रथम ने, उन्होंने पहले सिक्कों का ही प्रचलन किया था। किसने? चंद्रगुप्त प्रथम ने, ठीक है। थोड़ा जल्दी जल्दी चल रहा हूँ, मेरी बैटरी फ़ोन की लो हो गई है। बेमेडान झील किस राज्य से संबंधित है? आपका केरल राज्य से संबंधित है, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 142 पे कि मैक्सिको का सर्वोच्च नागरिक सम्मान किस भारतीय राष्ट्रपति को मिला है? तो हमारे भारत की पहली महिला राष्ट्रपति जो है प्रतिभा पाटिल, इन्हीं को मिला है और ये 12वीं राष्ट्रपति हुआ करती थी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 143 है, प्रोजेक्ट मौसम किस मंत्रालय की परियोजना है? तो ये आपकी सांस्कृतिक मंत्रालय की परियोजना है और ये सबसे पहले इस परियोजना की शुरुआत की गई थी जून 2014 में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 144 पे कि हाल ही में कौन से लोकसभा क्रम के लिए चुनाव संपन्न हुआ है? तो 17वीं लोकसभा अभी हाल ही में हुई है, उसके लिए चुनाव हो गए हैं। क्वेश्चन नंबर 145 है, क्रिकेट वर्ल्ड कप यानी कि the Indian challenge के ऑथर कौन है? तो ये हैं आशीष राय, जो कि कमेंटेटर माने जाते हैं अच्छे खासे, ठीक है। अगर गेंद विकेट कीपर के द्वारा जमीन पर रखे हेलमेट में लगती है तो बल्लेबाजी कर रहे टीम को कितने रन मिलेंगे? भैया बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, 5 रन मिलते हैं इस टाइम पे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं कि बांग्लादेश में कुल कितने जिले जनपद हैं? तो 64 जिले हैं और आप कह सकते हो 493 उप जिले माने जाते हैं, ठीक है। 148 है, पाकिस्तान पहली बार वर्ल्ड कप कब जीता था? तो वो जीता था 1992 में और उस टाइम पे, इस टाइम पे जो इमरान खान है पाकिस्तान के प्रधानमंत्री, उस टाइम पे हुआ करते थे यहाँ के कैप्टन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 149 पे कि रिपब्लिक टीवी के ऑनर कौन है? ये हैं अर्नव गोस्वामी, इनको कौन नहीं जानता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 150 की पोलावरम सिंचाई परियोजना किस नदी पर स्थित है? ये आपकी गोदावरी नदी पर स्थित है, जो कि आंध्र प्रदेश में स्थित है। 150 क्वेश्चन हमने कवर कर लिए। अगर आपको थोड़ी सी इन्फॉर्मेटिव लग रही है तो एक बार लाइक जरूर करिएगा सभी लोग, और आवाज़ मेरी पहली बार सुन रहे हैं, चैनल पे पहली बार विजिट किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर ऑन करिएगा, ठीक है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 151 की गोटीपुआ डांस किस राज्य से संबंधित है? आपकी ओडिशा राज्य से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर 152 है, राष्ट्रपति चुनाव में किसी तरह का संदेह या विवाद होने पर उस पर किस तरह का निर्णय कौन लेता है? तो सर्वोच्च न्यायालय लेता है, ठीक है, और यह संविधान के भाग 5 में वर्णित है। क्वेश्चन नंबर 153 है कि मैन बुकर अवार्ड 2019 किसे मिला? तो जोगा अलार्थी को मिला है, जो कि ये ओमान की रहने वाली है, ठीक है। उनकी किताब है सेलेस्टियल बॉडीज, इसके लिए उनको मिला है। क्वेश्चन नंबर 154 है कि चिकनकारी, चिकन की कढ़ाई किस राज्य से संबंधित है? आपकी उत्तर प्रदेश के लखनऊ से संबंधित है। अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? तो 22 मई को मनाया जाता है। कोलरू झील किस राज्य में है? आपका आंध्र प्रदेश में है और इसको हार्ट ऑफ कोलरू बोला जाता है और ये ताजे पानी की झील मानी जाती है। सुल्तान अजलन शाह कप 2019 किस देश ने जीता? तो दक्षिण कोरिया ने जीता है और तीसरी बार इसने जीता है, जो कि भारत यहाँ पर दूसरे नंबर पर रहा था। क्वेश्चन नंबर 158 है, सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य कौन सा है? आपका बिहार है, जिसमें 1106 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में रहते हैं, ठीक है। और सबसे कम जनसंख्या की अगर बात करते हैं तो अरुणाचल प्रदेश है, जिसमें 17 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में रहते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 159 है कि गहरी माथा समुद्री अभ्यारण्य किसके लिए प्रसिद्ध है? जो कि आपका ओलिव रिडले कछुए के लिए एक अलग तरीके का कछुआ होता है, स्पेशल कैटेगरी होती है इसकी, जिसको हम कहते हैं ओलिव कछुआ, और यह ओडिशा में पाया जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं 160 पे कि हल्दी घाटी का युद्ध किसके बीच में लड़ा गया था? तो 1576 में अकबर और महाराणा प्रताप के बीच में लड़ा गया था हल्दी घाटी का युद्ध। आंध्र प्रदेश का राजकीय पक्षी कौन सा है? जो आपका कह सकते हो रामा चिलुका, या फिर आप इसको थोड़ा और लैंग्वेज में कह सकते हो रोज रिंग्ड पैरकिट भी कह सकते हो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं कि पहले पलपित्ता या भारतीय रोलर था, लेकिन अब यहाँ पर बदल दिया गया। पलपित्ता या भारतीय रोलर अब ओडिशा, कर्नाटक और तेलंगाना का राष्ट्रीय पक्षी है। ये पॉइंट भी आपको ध्यान रखने की जरूरत है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 162 पे। संयुक्त राष्ट्र इकाई के लैंगिक समानता और महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए उप कार्यकारी निदेशक किस भारतीय को चुना गया? तो ये अनीता भाटिया को चुना गया। 2000 के नोट के पीछे किसका चित्र होता है? तो मंगल यान का होता है, ठीक है। मानव विकास सूचकांक में भारत की रैंक क्या थी? तो 130 हुआ करती थी 2019 में। 2019 का आईपीएल किसने जीता था? तो मुंबई ने जीता था, आपको पता है। और मुंबई सबसे ज़्यादा अब तक 4 बार जीत चुका है आईपीएल। शराब का पीएच मान कितना होता है भाई? 2.8 होता है शराब का पीएच मान, ठीक है। अगर आपको पता है कि ह्यूमन ब्लड का पीएच मान कितना होता है तो कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। चीन भारत के किस राज्य के साथ सबसे ज़्यादा सीमा साझा करता है? तो जम्मू कश्मीर के साथ करता है। एमएसएमई की मंत्री कौन है? तो नितिन गडकरी साहब हैं। पान सिंह तोमर किस खेल से संबंधित है? तो ये आपका एथलीट से संबंधित है पान सिंह तोमर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, पान सिंह तोमर एक खिलाड़ी हुआ करते थे जिनके ऊपर एक मूवी भी बनी है जिसमें इरफान खान हीरो हुआ करते थे, ठीक है। आपने मूवी देखी होगी, बहुत ही प्यारी सी मूवी है और ये एक एथलीट हुआ करते थे, ठीक है।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 170, गैलिना किसका अयस्क है? तो ये आपका लेड का है, जिसका हम सिंबल कहते हैं PB। Bhupen Hazarika सेतु असम और किस राज्य को जोड़ता है? तो अरुणाचल प्रदेश और असम को जोड़ता है। इसका जो दूसरा नाम है वो आपका ढोला सादिया सेतु है और यह लोहित नदी को पार करता है। सैयद वंश के संस्थापक कौन थे? ये आपके खिज्र खां है, जिसका अंतिम शासक कौन हुआ करता था सैयद वंश का? आलम शाह भी हुआ करता था। भूटान और नेपाल को कौन सा राज्य अलग करता है? तो आपका सिक्किम है। नरेंद्र मोदी की बायोग्राफी फिल्म के डायरेक्टर कौन है? ये आपके ओमंग कुमार हुआ करते हैं, ठीक है। महिला हॉकी टीम 2018 की कप्तान कौन थी? तो आपकी रानी रामपाल हुआ करती थी महिला हॉकी टीम 2018 की कप्तान। कामायनी के लेखक कौन है? जयशंकर प्रसाद है। हाल ही में किस राज्य ने मई में इलेक्ट्रॉनिक सिगरेट पर बैन लगा दिया? तो राजस्थान ने लगा दिया। रानी की बावड़ी यानी कि जिसको आप तालाब भी कह सकते हो, कहाँ पर है? आपका पाटन, जो कि गुजरात में स्थित है और 100 रुपए के नोट के पीछे रानी की बाव ही आपको नजर आएगी, ठीक है। एशियाई खेल 2018 में भारतीय महिला कबड्डी टीम की कप्तान कौन थी? तो पायल चौधरी थी। नाइन डाइट प्राइज़ के विजेता कौन है? तो आपकी एनी जैदी हैं, जो कि एक भारतीय हैं, जो 9 डाइट प्राइज़ के विजेता हैं। और इनाम की राशि कितनी होती है? $1 लाख, यार बहुत ज़्यादा हो गया, ठीक है। उनके निबंध किसके लिए निबंध मिला है इनको? ब्रेड, सीमेंट और कैक्टस निबंध के लिए इनको ये अवार्ड मिला है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 188 पर, रामायण का पंचवटी किस राज्य में स्थित है? तो आपका नासिक के महाराष्ट्र में है। गूगल की स्थापना कब हुई थी? तो 4 सितंबर 1998 में हुई थी गूगल की स्थापना। और फाउंडर कौन थे? सैंगरी ब्रिन और लैरी पेज, ठीक है। कान फिल्म महोत्सव 2019 कहाँ पर मनाया गया? तो आपका फ्रांस में मनाया गया है। क्वेश्चन नंबर 184 है कि वर्ल्ड कप 2019 में इंग्लैंड के खिलाफ भारत के उप कप्तान कौन थे? तो आपके रोहित शर्मा थे। स्विफ्ट का फुल फॉर्म क्या है? तो आपका society for world wide inter bank financial telecommunication. एक बार और बोलता हूँ, नोट करना चाहो तो नोट कर लो आप लोग। Society for world wide inter bank financial telecommunication होता है स्विफ्ट का फुल फॉर्म, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, NPCI द्वारा 2016 में कौन सा ऐप लॉन्च किया गया था? तो भीम ऐप लॉन्च किया गया था। आप सभी के फ़ोन में होगा भीम ऐप, जिससे पैसे वगैरह ट्रांसफ़र किए जाते हैं, ठीक है। और ये इस तरीके का यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस है, आपको पता होना चाहिए। UBI का मुख्यालय कहाँ पे है? यानी कि यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया का मुख्यालय आपका कोलकाता में है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि रामविलास पासवान किस पार्टी से संबंधित है? आपका लोक शक्ति पार्टी से संबंधित हैं। ये संबंधित थे, इस टाइम इनकी जो है वो डेथ हो गई है इनकी अभी हाल ही में। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 189 पे, युवा मामले और खेल मंत्री कौन है? ये आपके किरण रिजिजू हैं। क्वेश्चन नंबर 190 है, कौन सा केमिकल की गंध सड़े हुए अंडे की तरह होती है? Hydrogen sulphide. Most repeated question of SSC and railways, ध्यान रखना है, ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है। क्वेश्चन नंबर 191 है, मोहिनी अट्टम डांस किस रंग की साड़ी में होती है? सफ़ेद रंग की साड़ी में होती है मोहिनी अट्टम डांस, और ये केरल का शास्त्रीय नृत्य भी माना जाता है। क्वेश्चन नंबर 192 है, म्यांमार की मुद्रा क्या है? तो आपकी म्यांमार की मुद्रा है म्यांमार क्यात, ठीक है। राजधानी क्या है? नैपियदा। और राष्ट्रगान यहाँ पर क्या है? काबा मा केई, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर 193 है, बांग्लादेश ने अपना पहला वर्ल्ड कप 2019 में किस देश के खिलाफ जीता था? तो दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ जीता था। महात्मा गांधी की माता का नाम क्या था? तो ये है पुतली बाई, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 195 है, 124वां संविधान संशोधन 2019 किससे संबंधित है? तो ये जो इकोनॉमिक वीकर सेक्शन है 10% रिजर्वेशन उनको दिया जाएगा, तो यही संबंधित करता है 124वां संविधान संशोधन जो हुआ था 2019 में। शशि थरूर का लोकसभा चुनाव क्षेत्र कौन सा है? तो आपका तिरुवनंतपुरम माना जाता है। रैम जिसको कह सकते हैं, रैम का फुल फॉर्म क्या है? तो रैंडम एसेस मेमोरी माना जाता है जो रैम का फुल फॉर्म है। और यहाँ पर एक पॉइंट और लिखा है रोम, यानी किसका फुल फॉर्म होता है? Read only memory. Next हमारा क्वेश्चन है कि EPROM क्या फुल फॉर्म क्या है? तो erasable programmable read only memory होता है EPROM का फुल फॉर्म, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 199 है, लॉर्ड मयो की हत्या किस स्थान पर की गई थी? तो पोर्ट ब्लेयर में की गई। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 200 और इस सेशन का लास्ट क्वेश्चन है कि इलेक्टोरल बॉन्ड यानी कि चुनावी बॉन्ड कौन सा बैंक जारी करता है? तो SBI जारी करता है, यानी कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया जारी करता है। इस बॉन्ड का इस्तेमाल राजनीतिक पार्टियों को चुनाव के लिए चंदा देने में किया जाता है। तो हमने 200 क्वेश्चन कवर कर लिए जो आपके CHSL में आए हुए थे प्रीवियस ईयर। तो आपके हर एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे आप सुपर टेट दे रहे हो, चाहे आप सीटेट दे रहे हो, चाहे आप SSC का कोई एग्जाम, चाहे रेलवे का कोई एग्जाम, तो GK के क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। I hope कि वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। तो यार एक बार वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करिएगा, और पहली बार आप मेरी आवाज़ सुन रहे हैं, पहली बार चैनल पर विजिट किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर ऑन करिएगा। And thank you so much for watching this video.